नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, डेवलपर ऑप्शन एक ऐसा सेटिंग है जो सबके मोबाइल के अंदर दिया रहता है, लेकिन क्या आप जानते हैं इस डेवलपर ऑप्शन के अंदर पांच ऐसी खुफिया सेटिंग है जिसे एक बार अगर आप अपने मोबाइल के अंदर कर लेते हैं तो आपका मोबाइल का जो बैटरी है वो पूरे पाँच दिन तक चलेगा एक बार चार्ज करने पर। यानी कि एक बार अगर आपने अपने मोबाइल को हंड्रेड परसेंट चार्ज कर लिया तो उसके बाद में पाँच दिन तक आपको अपने मोबाइल को चार्ज करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने इस डेवलपर ऑप्शन के अंदर पांच सेटिंग को कर लिया है। पांच सेटिंग आपके फ़ोन के Battery Backup को इतना ज़्यादा बढ़ा देंगे कि बार-बार चार्ज करने से आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं ये पांच सेटिंग कौन से हैं, कैसे आप अपने फ़ोन का Battery Backup बढ़ाएंगे, तो इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ आखिर डेवलपर ऑप्शन के अंदर कौन से पांच सेटिंग अगर आप कर लेते हैं तो आपके मोबाइल का जो Battery Backup है वो इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि एक बार चार्ज करने पर पाँच दिन तक आपके फ़ोन का बैटरी है वो चलेगा। ठीक है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले अपने मोबाइल के अंदर जो सेटिंग होता है इसे आपको ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करने के बाद में आपको नीचे आना है। आप नीचे आएंगे, नीचे आपको सेटिंग मिल जाएगा, एडिशनल सेटिंग नाम का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग को ओपन कर लेना है। आपको एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करना है। एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करने के बाद में आपको थोड़ा नीचे आना है। सबसे नीचे आपको डेवलपर ऑप्शंस नाम का सेटिंग मिल जाएगा, तो आपको डेवलपर ऑप्शंस पे क्लिक करना है। तो कई मोबाइल के अंदर डेवलपर ऑप्शन ऑन नहीं रहता है, तो डेवलपर ऑप्शन ऑन करना पड़ता है। डेवलपर ऑप्शन ऑन करने के लिए आपको my device में जाके बिल्ड नंबर पे सात से आठ बार क्लिक करना रहता है। उसके बाद में आपके मोबाइल में डेवलपर ऑप्शंस की सेटिंग है वो ऑन हो जाएगी। तो आपको मैं डेवलपर ऑप्शंस के अंदर पांच सेटिंग बताऊंगा। तो आपको मैं यहाँ पे पहला सेटिंग बता देता हूँ। आपको डेवलपर ऑप्शंस के अंदर आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे यहाँ पे आपको सेटिंग दिखाई दे जाएगा ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट। तो आपको पहला सेटिंग यही करना। ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट में क्या होता है कि यहाँ पे आपका बाय डिफ़ॉल्ट ऑन रहता है। जब आपका मोबाइल का ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट ऑन रहता है तो जब भी मोबाइल के अंदर कोई अपडेट आता है तो आपका मोबाइल है ऑटोमेटिक अपडेट होने लगता है। तो इससे आपका मोबाइल का बैटरी जल्दी खर्च होता है। जब ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट होगा तो इंटरनेट यूज़ होगा, इंटरनेट यूज़ होगा तो आपका मोबाइल का बैटरी भी जल्दी जल्दी खर्च होगा। और कई बार अपडेट के अंदर कई सिस्टम ऐसे आते हैं कि आपका मोबाइल सपोर्ट नहीं करता है, तो उसमें बैटरी ड्रेनेज बहुत जल्दी होता रहता है, बैटरी बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म होता रहता है। तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट है वो ऑफ कर देना है। यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट है वो बंद करके रखना है। जब यहाँ पे पहला सेटिंग में आपको ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट वाला ऑप्शन है वो बंद कर देना है। दूसरा सेटिंग करने के लिए आपको थोड़ा नीचे आना है। नीचे आपको ऑप्शन दिखाई दे जाएगा, देगा मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव। तो यहाँ पे आपका मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव रहता है। तो अगर आप यहाँ से मोबाइल डाटा बंद भी कर दोगे तो भी आपका यहाँ पे मोबाइल डाटा है वो ऑन रहेगा। जब आपका मोबाइल डाटा ऑलवेज ऑन रहेगा तो आपका बैकग्राउंड में प्रोसेस चलता रहेगा। आपका मोबाइल का कई सारे ऐप हैं वो मोबाइल का डाटा यूज़ करते रहेंगे। जब मोबाइल का डाटा यूज़ होगा तो आपका इंटरनेट यूज़ होगा तो आपका बैटरी भी जल्दी जल्दी ख़त्म होगा। तो इसलिए यहाँ पे आपको मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव का जो ऑप्शन है उसको आपको बंद कर देना है, जिससे कि आपका मोबाइल डाटा यूज़ नहीं होगा। अगर आपका मोबाइल डाटा यूज़ नहीं होगा तो आपका बैटरी भी जल्दी जल्दी ख़त्म नहीं होगा। ये हो गया दूसरा सेटिंग। तीसरा सेटिंग करने के लिए आपको नीचे आना है, बिल्कुल नीचे आना है। नीचे आपको सेटिंग मिलेगा फोर, नीचे यहाँ पे आपको सेटिंग मिल जाएगा force four X M S A A. तो ये सेटिंग होता है गेमिंग के लिए। अगर आप अपने मोबाइल के अंदर गेमिंग नहीं करते हो तो यहाँ पे ये सेटिंग आपके कोई काम का नहीं है, आप इसको बंद कर सकते हो। Force four X M S A A का सेटिंग ऑन रहता है तो आपका मोबाइल हाई परफॉर्मेंस पे चलता है। जब आपका मोबाइल हाई परफॉर्मेंस पे चलता है तो आपका मोबाइल बैटरी जल्दी ख़त्म करता है, आपका मोबाइल बैटरी भी जल्दी जल्दी ख़त्म करता है। अगर आप नॉर्मली यूज़ करते हैं मोबाइल का तो ये सेटिंग आपको यहाँ पे बंद कर देनी है। तीन सेटिंग ये हो गया। इसके बाद में चौथा सेटिंग बता देता हूँ आपको। आपको थोड़ा और नीचे आना है, नीचे आपको सेटिंग मिल जाएगा बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। तो आपको बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपका बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट है वो स्टैंडर्ड पे सेट है। तो यानी कि आपके मोबाइल के अंदर बैकग्राउंड में कितने भी ऐप चल सकते हैं, कितने भी ऐप रन कर सकते हैं। उससे क्या होगा कि आपके मोबाइल की बैटरी बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म होगी, आपका मोबाइल का इंटरनेट डाटा भी जल्दी जल्दी ख़त्म होगा। यहाँ पे आपको बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट है वो नो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट या एक प्रोसेस लिमिट पे सेट कर सकते हो। यहाँ पे आप नो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट पे सेट करते हो तो आपके मोबाइल के बैकग्राउंड में कोई भी ऐप रन नहीं करेगा और आपके मोबाइल का बैटरी है वो बहुत ज़्यादा देर तक चलेगा। तो यहाँ पे आप एक प्रोसेस या नो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट भी सेट कर सकते हो। यहाँ पे हमने no background process limit set कर दिया है। इसके बाद में आपको मैं बता देता हूँ पांचवा सेटिंग, सबसे लास्ट का पांचवा सेटिंग और इम्पोर्टेंट सेटिंग। ये सेटिंग अगर आप कर लेते हैं तो आपका मोबाइल का बैटरी है वो 90% बैटरी यहाँ पे सेव होने वाला है। ये सेटिंग करने के बाद में पांचवा सेटिंग करने के लिए आपको बैक आके मेन सेटिंग में आ जाना है। मेन सेटिंग में आपको डिस्प्ले नाम का सेटिंग मिलेगा तो आपको डिस्प्ले पे क्लिक करना है। आपको बहुत सारे सेटिंग मिल जाएगा। तो ऊपर पांचवा सेटिंग करने के लिए आपको डार्क मोड पे क्लिक करना है। डार्क मोड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हो आपका डार्क मोड बंद है। तो यहाँ पे आपको डार्क मोड ऑन कर देना है। जैसे ही आप डार्क मोड ऑन करोगे तो आपका मोबाइल है वो डार्क मोड में चला जाएगा। तो ये डार्क मोड ऑन करने के बाद में आपका मोबाइल का Battery Backup है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, आपका मोबाइल का बैटरी है वो बहुत ज़्यादा देर तक चलेगा। तो इस तरह से आप पांच सेटिंग करके अपने मोबाइल का Battery Backup बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।